हेलो एवरीवन। सो इसके पिछले एपिसोड में वैसे तो पूरी की पूरी सीरीज़ चल रही है, तो अगर ये सीरीज़ का आपको लाभ उठाना है, Photography Cinematography बहुत ही बेहतरीन ढंग से सीखना है, सो मेक श्योर करें कि आप photography educators की इस चैनल को सब्सक्राइब करें, शेयर करें और जो है इस वीडियो को लाइक करें। अच्छा, मैं ये कह रही थी कि इसके पहले के जो वीडियोस थे उसमें हम लोग ने शटर प्रायोरिटी और एपर्चर प्रायोरिटी के बारे में बात की थी। तो ये जो है semi manual semi auto modes आप कह सकते हो। इसके आगे होता है कि आप एक मैनुअल मोड सिलेक्ट करते हो, पर अगर आपको चाहिए कि इससे एकदम इजी हो जाए, एपर्चर प्रायोरिटी और शटर प्रायोरिटी से भी इजी मोड होता है पी मोड, मतलब प्रोग्राम मोड। प्रोग्राम मोड का मतलब है कि आईएसओ जो है वो आपको सेट करना है और शटर और एपर्चर camera खुद सेट कर लेता है एंड हमेशा जो आपका निडल है वो ज़ीरो पे सेंटर पे रहता है, जिसके वजह से जो भी exposure आपके camera में Photography करते वक्त या वीडियोग्राफी करते वक्त सही हो वो अपने आप ही हो जाएगा। मतलब हर फोटो वीडियो सही आएगा और आपका नीडल हमेशा ज़ीरो पे रहेगा और एपर्चर शटर को जो सेट करना था उसकी जो मगजमारी है वो भी नहीं करनी है, सिर्फ आपको आईएसओ को कंट्रोल करना है। ये ऑलमोस्ट ऑटो मोड बन जाता है विथ सम कंट्रोल्स, जैसे कि कलर बैलेंसिंग वगैरह वगैरह। कहने का ये है कि जब हम लोग बात करते हैं आईएसओ के बारे में, प्रोग्राम मोड के बारे में, थोड़ा सा आज उसके ऊपर भी बात करेंगे। देखिए, प्रोग्राम मोड सिलेक्ट करना मतलब आईएसओ को कंट्रोल करना। सोचिए पूरा का पूरा मोड दिया गया है वहाँ पे आईएसओ को कंट्रोल करने के लिए। आईएसओ जो है एक इमेज सेंसिटिविटी का बात है, उसके ऊपर भी हम लोग ने वीडियो क्रिएट किया है ये सीरीज़ में कि कैसे जो है लो लाइट में जो है आप जैसे आईएसओ बढ़ाते हो आपको बहुत ही ज़्यादा डॉटी अपीयरेंस क्रिएट हो जाता है। डॉटी अपीयरेंस क्रिएट होने की वजह से आपको जो भी फ़ोटो आप देखते हो उसमें नॉइज़ दिखता है, पिक्सलेशन जैसा आता है, आरजीबी के कलर्स थोड़े से स्प्रेड हुए दिखते हैं, जो कोई भी फोटोग्राफर को या कोई भी व्यूअर को ये चीज़ पसंद नहीं आएगी। आप जो है आजकल के ज़माने के कैमरास जो देख रहे हो, जैसे अभी हम लोग Canon R six Mark two use कर रहे हैं, कैनन आर थ्री की बात ले लीजिए या फिर आर ले लीजिए, ये जो अभी जो रिसेंट कैमराज आए हैं दूसरे ब्रांड से भी, जैसे निकॉन, सोनी, जो भी नए ब्रांड्स अभी camera लेके आ रहे हैं, सभी में जो है वो लोग क्लेम कर रहे हैं लो लाइट परफॉर्मेंस। ये लो लाइट परफॉर्मेंस होता क्या है, ठीक है, और वो क्यों यूज़ होता है और क्या वो हर बार यूज़ करना ज़रूरी है भी या नहीं। देखिए, जब आप जो है आपका आईएसओ 1600 आईएसओ के ऊपर लेके जाते हो, देखिए 800 और 1600 जो हम बोल सकते हैं बेस आईएसओ जो है 400 है, 800 है। बेस आईएसओ का मतलब है कि इस आईएसओ पे आपको कम से कम एक्चुअली नो नॉइज़ आएगा, बहुत ज़्यादा ही आपको नॉइज़ जैसे दिखेगा ही नहीं। जब आप 400 आईएसओ, 800 आईएसओ, 200 आईएसओ पे काम करते हो उसे हम कहते हैं बेस आईएसओ। जैसे ही आप आईएसओ 1600 के ऊपर चलना शुरू कर देते हो आपको नॉइज़ एविडेंट दिखेगा।
आपके फ़ोटोज़ में नॉइज़ आएगा, ठीक है। आप कहोगे कि ठीक है, आपका जो camera है वो लो लाइट परफॉर्मेंस का है, वो क्यों है, ठीक है? क्योंकि आजकल के सेंसर्स जो बनाए हैं वो एक तो फुल फ्रेम सेंसर्स है। फुल फ्रेम सेंसर्स में जो है पिक्सल्स के लिए काफ़ी जगह बन जाती है और जो लाइट camera सेंसर के ऊपर पड़ती है उसमें जो है फ्रिक्शन कम आता है, जिसकी वजह से आपको लो लाइट परफॉर्मेंस मिलेगा, कम से कम जो है आपको नॉइज़ आपके फ़ोटोज़ या वीडियोज़ में दिखेगा। दूसरा रीज़न ये होता है कि अगर आप बात करें डिजिक एक्स प्रोसेसर जो कैनन का है, जो लेटेस्ट प्रोसेसर है, वो प्रोसेसर में जिस हिसाब से लाइट और कलर की रेंडरेशन होती है सेंसर के ऊपर और प्रोसेसर जिस हिसाब से उसको जो है रिसीव करता है, रिसिप्ट करता है, वो जो प्रोसेसिंग सिस्टम है, वो जो एल्गोरिदम बनाया गया है वो इतना अच्छा है कि वो नॉइज़ को आने ही नहीं देता, वो कम से कम ही नॉइज़ क्रिएट करेगा। उसका प्रोसेसर जो है वो फास्ट होने की वजह से रिसेप्शन की टेक्नोलॉजी बेहतर कर देने में आई है। तीसरा रीज़न ये होता है कि आजकल जो है लोग मिररलेस कैमराज यूज़ कर रहे हैं, पहले D S L Rs use करते थे, राइट। मिररलेस camera के अंदर जैसे कैनन आर, तो आर मतलब रिवोल्यूशनरी कहा गया है, तो ऐसे हर camera की कंपनी जो है ये सीरीज़ लेके आई है जहाँ पे आपको मिररलेस कैमराज मिल रहे हैं। मिररलेस camera में जो मिरर का ऊपर नीचे जाना जो डी एस एल आर में होता था, उसमें एक वाइब्रेशन क्रिएट होती थी जब आप फ़ोटो खींचते थे तब, वो जो वाइब्रेशन है वो भी मिररलेस camera में नहीं क्रिएट होती है। इसकी वजह से भी आपको थोड़ा सा कम नॉइज़ क्रिएट होगा। साथ ही साथ जो डिस्टेंस है, मतलब जो सेंसर का और लेंस का जो लास्ट रेयर लेंस है उसके बीच में जो डिस्टेंस है वो डी एस एल आर में थोड़ी ज़्यादा थी और मिररलेस में काफ़ी कम है। बीच में जो सारे हर्डल हर्डल्स थे जैसे मिरर, शटर, ये सारी चीज़ों का भी प्रॉब्लम इस कैमराज में नहीं है, काफ़ी जो है स्पेस कम है। तो लाइट अंदर जो आती है वो डायरेक्टली सेंसर के ऊपर पड़ती है और जो डिस्टेंस दोनों के बीच में है वो भी कम है, जिसके वजह से जो है आपको नॉइज़ कम आता है। आप समझ रहे हो, ये सारे फैक्टर्स जो है एक ब्रांड, एक कंपनी जो है ट्राई कर रही है कि आप अगर 1600 के ऊपर, मतलब 3200, 6400, 12800, यहाँ तक कि 25600 बढ़ता जा रहा है, अभी आईएसओ का रेंज बढ़ता जा रहा है, लाखों के आईएसओ पे भी आ चुका है। तो ये जो आपको रेंज मिल रही है, इस रेंज में भी आपको जो है कम से कम नॉइज़ जो है मिल रहा है। यहाँ तक कि जब आपकी फाइनल इमेज क्रिएट होती है उसमें भी जो आपको नॉइज़ आ रहा है वो भी काफ़ी हद तक फ्लैटन कर देने में आता है। मतलब एक पिक्सल के बाजू में जो दूसरा पिक्सल एक नॉइज़ में दिख रहा था उसको थोड़ा सा ना फ्लैटन लुक मिल जाता है, जिसकी वजह से वो नॉइज़ विजिबल इतना नहीं होता है। एकदम हाई आईएसओ की बात कर रही हूँ मैं, मतलब आप समझ लो 6400 12800 के ऊपर के आईएसओ की मैं अभी बात कर रही हूँ कि वहाँ पे वो थोड़ा सा फ्लैटन कर देता है। तो ये सारी चीज़ें जो आपको camera से मिलती है वो आपको सपोर्ट करती है कि आप लो लाइट में भी बहुत बेहतरीन ढंग से काम कर सके।
As a photographer, as a cinematographer आपको ये चीज़ की ख्याल रखनी है कि आपको एक्चुअली उतना आईएसओ पे जाने की कोई ज़रूरत है ही नहीं। आप अभी के एंड की हाई एंड लाइट्स यूज़ कीजिए, ज़्यादा बेहतर लाइट्स यूज़ कीजिए। फोटोग्राफर हो तो फ्लैशेस भी यूज़ कर सकते हो। जैसे ही आप लाइट की मात्रा बढ़ा देते हो, आपको जो है बेस आईएसओ पे भी काम करने की आपकी क्षमता आ जाती है। camera का जो हाईली डायनामिक रेंज, जो पूरा का पूरा डायनामिक रेंज है, वो आप उस camera की क्वालिटी पूरी बाहर निकाल पाओगे। डायनामिक रेंज क्या है उसके ऊपर भी हम लोग ने एक वीडियो बनाया है। सो कहने का ये है कि ये सारी चीज़ें जो है लो लो एंड पर भी, मतलब आप 200-400 पर ही काम करें। अगर आप बढ़ा रहे हो तो ये देखिए कि उस camera का लो लाइट परफॉर्मेंस कितना अच्छा है। हमेशा ये चीज़ों को चेक करिए, क्योंकि as a wedding photographer, as a you know ये नाइट Photography जो लोग करने जाते हैं, स्ट्रीट Photography जो लोग करने जाते हैं, यहाँ पर जो है आपको जो है लो लाइट परफॉर्मेंस वाला camera की रिक्वायरमेंट बहुत ज़्यादा है। एंड टू बी ऑनेस्ट आजकल सारी कंपनी ये चीज़ पे ज़्यादा प्रभाव देती है कि उनके camera में ये जो फीचर है वो दिया गया है और उसका जो है पूरा जो है ध्यान रखा गया है।
जिन जिन लोगों को भी जो है Photography और Cinematography एकदम ही डिटेल में सीखनी है और प्रोफेशनल लेवल पे जाना है, उन सभी के लिए हमारे पास एक ऑनलाइन कोर्स है जो हम हर महीने जो है नया बैच शुरू करते हैं। अगर आपको भी इस ऑनलाइन कोर्स में एनरोल करना है तो हमारी कॉन्टैक्ट डिटेल्स दी गई है, इसमें आप एनरोल कर सकते हो।
अगर आपको जो है ऐसे videos से जानकारी मिलती है तो मेहरबानी करके जो है इस चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। इंस्टाग्राम पे हमें फॉलो कीजिए क्योंकि वहाँ पे हम लोग कॉन्स्टेंटली कंटेंट लेके आ रहे हैं। एंड ऑफ कोर्स नेक्स्ट गुरुवार को अभी हम लोग मिलेंगे शाम को छः बजे, जब हम बात करेंगे आगे की सीरीज़ के बारे में। Thank you so much, see you soon.